Welcome to English Baba channel class seven English an alien handbook से चैप्टर नंबर नाइन है a tiger in the house. आज हम करेंगे इसके question answer और ncert solution. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए। He had the distinction of being the only member of the party to have bagged any game. The phrase in italics. Italics का मतलब है जो टेढ़ा टेढ़ा लिखा हुआ है, to have bagged any game. तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है ग्रैंडफादर की। Grandfather was the only successful member of the hunting party, क्योंकि उनको बिल्कुल भी डर नहीं लगता था, ग्रैंडफादर को कभी भी मरने से भी डर नहीं लगता था। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, उसमें आपको complete the following sentence, complete करना है इन सेंटेंसेस को। तो थोड़ा सा सेंटेंस लिखा हुआ है, उसके आगे कुछ फिलअप्स है, ठीक है। तो आपको सेंटेंस की फॉर्म में ये फिल करना है। तो इसके आंसर देखेंगे हम। Toto climbed up the curtains. Toto कौन है? टोटो एक बंदर है, एक मंकी है। तो टोटो जब भी टिमोथी यानी उस tiger के साथ खेलता था, उसको जब डर लगता था, तो when Timothy lost his temper, जब भी टिमोथी को गुस्सा आ जाता था तो टोटो क्या करता था, जल्दी से जो कर्टेन यानी पर्दा होता उस पर चढ़ जाता था। नेक्स्ट है, I became one of the tiger's favourite. मैं tiger का फेवरेट बन गया। यहाँ पे किसकी बात हो रही है? ऑथर की। When I came to live with my grandfather, जब मैं अपने दादाजी के साथ रहने के लिए आया। यहाँ पे ऑथर किसकी बात कर रहे हैं? अपनी। तो गाइस ये जो रेड रेड में है ये है जो आपको फिल करना है, ठीक है। तो मैं tiger का फेवरेट बन गया। टिमोथी हैड क्लीन हैबिट्स, उसकी हैबिट बिल्कुल क्लीन थी, वो अपने आप को साफ रखता था। And would also would scrub his face with his paws exactly like a cat. Children, कभी तुमने कैट को या डॉग को अपने पैरों से अपने फेस को स्क्रब करते हुए देखा है? ऐसे ही वो भी किया करता था, बिल्कुल एक कैट की तरह। Grandmother's prophecy was that the tiger. Prophecy का मतलब होता है भविष्यवाणी। ग्रैंड मदर ने ये भविष्यवाणी करी थी कि एक ना एक दिन ये जो tiger है ना, would one day make a meal of Mohammad. वो जो मोहम्मद उनका कुक, कुक कौन होता है? रसोइया, जो खाना बनाता था उनका, एक दिन उसी को ये शिकार बना लेगा, उसी को खा जाएगा। When Timothy was about six, Timothy किसका नाम है? tiger का, है ना। tiger का नाम अगर आपको याद है तो टिमोथी था। जब वो करीबन छह महीने का हुआ, a change came over him. यहाँ पे बताना है आपको, a change came over him का मतलब क्या था? टिमोथी ग्रू लेस फ्रेंडली। पहले स्टार्टिंग में तो वो बड़ा फ्रेंडली रहता था, लेकिन भाई वाइल्ड एनिमल तो वाइल्ड एनिमल ही रहेगा ना, चाहे आप उसको घर में ले आओ या बाहर रखो। तो वो अब कम फ्रेंडली होने लगा, इनफैक्ट मोर डेंजरस, अब वो पहले से ज्यादा खतरनाक हो चुका था।
चिल्ड्रन, अब आपको इन सेंटेंसेस में बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या false. Timothy and grandfather went to Lucknow in a special compartment. क्या कुछ ही किसी वो स्पेशल कंपार्टमेंट में लखनऊ गए थे? नहीं, वो तो फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में, सिंपल जो कंपार्टमेंट होता है ट्रेन का, उसमें गए थे, तो ये तो फॉल्स है, ठीक है। The compartment in which grandfather and Timothy travelled had no other passenger. जिस कंपार्टमेंट में ग्रैंडफादर और टिमोथी यानी tiger गए थे उसमें उन, उन दोनों के अलावा और कोई नहीं था। ये वाली बात बिल्कुल सच है, तो ट्रू होगा। Timothy and grandfather travelled in a first class compartment में गए थे, ये भी बात सच है, तो true. All passengers in the compartment thought that Timothy was a well fed civilised tiger. सारे के सारे पैसेंजर्स को ये लगता था कंपार्टमेंट में कि जो टिमोथी है, जो tiger है, वो उसको अच्छे से खिलाया पिलाया गया है और वो सिविलाइज है, मतलब बहुत ज़्यादा वेल बिहेव्ड है। तो ये वाली बात जो है बिल्कुल गलत है, फॉल्स है। Next, grandfather suggested that Timothy should be put in another cage. Grandfather ने ये सजेस्ट किया जब वो जू गए थे उससे मिलने कीपर को कि भाई इसको ना दूसरे केज में डाल दो, दूसरे पिंजरे में शिफ्ट कर दो। क्यों? क्योंकि a leopard in the next cage would constantly rush at Timothy. क्योंकि उसके बगल वाले पिंजरे में एक लेपर्ड रहता था, एक तेंदुआ रहता था, जो कि बार-बार उसको परेशान करता था टिमोथी को। The tiger was still licking his arm. Lick का मतलब होता है चाटना। With increasing relish. The phrase in the italics with increasing relish का मतलब क्या है? Recognised an old friend. Tiger ने अपने पुराने साथी को, अपने पुराने दोस्त को पहचान लिया था, इसलिए वो उसकी आर्म को चाट रहा था, लिक कर रहा था। अब यहाँ से हमारे question answer स्टार्ट हो जाते हैं। Where was the tiger cub hiding when grandfather found him? जब ग्रैंडफादर को वो छोटा बच्चा मिला tiger का, तब वो कहाँ छिप रहा था? चिल्ड्रन, वो छिप रहा था एक बेनियन ट्री। बेनियन ट्री क्या होता है? बरगद के पेड़ को बोलते हैं। बेनियन ट्री की जो रूट्स होती हैं बड़ी-बड़ी, उसमें वो छिपा हुआ था। तो आंसर कैसे लिखोगे? The tiger cub was hiding in the roots of a banyan tree. ठीक है, और ये वाली जो लाइन है व्हेन ग्रैंडफादर फाउंड हिम, ये मैंने पूरी क्वेश्चन से ही कॉपी की। जब ग्रैंडफादर को वो मिला तो वो बरगद के पेड़ यानी कि जो बेनियन ट्री होता है उसकी रूट्स में छिपा हुआ था। अब जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें दो पार्ट है, पार्ट वन और पार्ट टू। तो पहले पार्ट वन करेंगे। What did Toto do to entertain Timothy? Timothy को एंटरटेन करने के लिए, छेड़ने के लिए वो क्या करता था? देखो इस इमेज में टोटो कौन है? ये मंकी है। तो ये बार-बार इसकी पूंछ पकड़ता था। Toto would pull Timothy by the tail. वो उसको पुल करता था, क्या करके? उसकी टेल को पकड़ के, टू एंटरटेन हिम, उसको एंटरटेन करने के लिए। Next, What did he do when Timothy lost his temper? अब जब बार बार तुम किसी जानवर की पूंछ खींचोगे तो उसको गुस्सा आ जाएगा। तो जब टिमोथी यानी tiger को गुस्सा आ जाता था तो ये बंदर जो है ये क्या करता था, ये अपनी जान बचाने के लिए इस कर्टेन, ये जो पर्दा दिखाई दे रहा है, इस पर्दे पे चढ़ जाता था। तो आंसर कैसे लिखोगे? He would climb up the curtain, वो पर्दे पर चढ़ जाता था। और ये वाली line when Timothy lost his temper, ये पूरी की पूरी मैंने यहाँ से ऊपर से कॉपी की है। I became one of the tiger's favourite, who is I in the statement, why did he think so? मैं tiger का एक तरह से फेवरेट लोगों में से एक बन गया। यहाँ पे आई किसके लिए यूज हुआ है और उसको ऐसा क्यों लगता था? तो यहाँ पे ऑथर जिन्होंने ये स्टोरी लिखी है वो ये कह रहे हैं कि जब मैं ग्रैंडफादर के घर उनके साथ रहने गया तो जो tiger है वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त बन गया था, वो मेरे साथ खेलता था, मैं भी उसके साथ खेलता था और वो और मैं एक साथ वॉक करने के लिए, घूमने के लिए भी जाते थे। तो इसलिए tiger को, सॉरी, इसलिए ऑथर को ऐसा लगता था कि वो उसका फेवरेट बन गया। तो आंसर कैसे लिखोगे? In the statement I is the author. देखो ये पूछ रहा है ना, इन दी स्टेटमेंट आई कौन है? आई ऑथर है। He thought so because Timothy loved his company. Timothy कौन है? ये tiger का नाम है, क्योंकि टिमोथी को ऑथर के साथ रहना बहुत पसंद था। Timothy used to play with author, Timothy author के साथ खेलता था and used to go for walk as well, और वॉक पे भी जाया करता था। देख रहे हो यहाँ पे ये दोनों ऑथर और टिमोथी वॉक पे जा रहे हैं, तो इसलिए उसको लगता था कि जो, अ, टिमोथी है मैं उसका फेवरेट हूँ। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys. Next question, where was Timothy most comfortable during the day? पूरे का पूरा दिन वो कहाँ पे कंफर्टेबल रहता था? उसको ना सोफे के ऊपर बैठना बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि सोफे पे वो बहुत अच्छे से बैठ जाता था। देख रहे हो इस इमेज में। Where was he during the night? और रात को वो जो कुक का रूम था, जो मोहम्मद उनका रसोइया था, खाना जो बनाता था, उसके रूम में वो सोता था। तो आंसर कैसे लिखोगे? Timothy was most comfortable on sofa during the day. देख रहे हो कहाँ पे बैठा है? सोफे के ऊपर बैठा हुआ है दिन में। In the night he would sleep in the cook's quarter. और रात को वो जो कुक का क्वार्टर बना हुआ था, रूम बना हुआ था, उसमें वो कुक के साथ सोता था। What was grandmother's prophecy about the cook? Did it come true? Prophecy का मतलब मैंने पहले भी बताया, प्रोफेसी मतलब भविष्यवाणी। तो दादी जी ने क्या भविष्यवाणी की थी? दादी जी ने यह भविष्यवाणी की थी कि अब ये जो टिमोथी है बड़ा डेंजरस हो गया है और देखना एक दिन ऐसा होगा कि हम सुबह उठेंगे तो हमको जो कुक है वो मिलेगा ही नहीं, मतलब जो tiger है वो कुक को खा गया होगा।
और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है did it come true, क्या ये सच में ऐसा हुआ? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था क्योंकि उसको बाद में जू में शिफ्ट कर दिया था। तो आंसर कैसे लिखोगे? Grandmother prophecy, prophecy about the cook was that one day Timothy would eat him. तो कुक के बारे में उन्होंने क्या भविष्यवाणी की थी कि एक दिन टिमोथी उसको खा जाएगा। फिर ये पूछ रहा है did it come true? No, बस नो में जवाब देना, no it did not come true, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। What made grand grandfather decide to transfer Timothy to the zoo? अब ऐसा क्या हुआ जो tiger घर में रहता था एज ए पेट, उसको ग्रैंडफादर ने जू में, चिड़ियाघर में क्यों ट्रांसफर कर दिया? क्योंकि अब वही वो बड़ा हो रहा था दिन पे दिन, ठीक है, उसका बिहेवियर भी अब वो पहले जैसा फ्रेंडली नहीं था और उसने क्या करना, बर्ड्स वगैरह, हैंस वगैरह का शिकार करना शुरू कर दिया था। कई बार जो मोहम्मद जो कुक था उस, उस पर भी उसने अटैक करने की कोशिश की थी। तो ग्रैंडफादर को लगा सबकी सेफ्टी के लिए अब यही अच्छा होगा कि हम जो tiger है टिमोथी अब उसको जू में शिफ्ट कर दें। तो आंसर कैसे लिखोगे? Timothy began to behave less friendly, अब वो पहले से लेस फ्रेंडली हो गया था। He was big enough to attack any family, family member, अब वो इतना बड़ा हो गया था कि किसी पे भी अटैक कर सकता था। He would eat birds, अब उसने बर्ड्स को, हैंड्स को खाना भी शुरू कर दिया था, शिकार करना। दिस, अब दिस के बाद ये पूरा मैंने क्वेश्चन में से this made, made grandfather decide to transfer Timothy to the zoo. Why did grandfather want Timothy to be put in another enclosure? Enclosure का मतलब है केज, पिंजरा। अब एक बार ग्रैंडफादर टिमोथी से मिलने उसी जू में गए तो उन्होंने देखा कि टिमोथी तो ठीक है, लेकिन उसके बराबर वाले केज में एक लेपर्ड रहता है। लेपर्ड कौन होता है? एक तेंदुआ। वो उसको ब-, बहुत परेशान करता है, बार बार इरिटेट करता है। तो इसीलिए ग्रैंडफादर ने कीपर से रिक्वेस्ट की कि यार इसका ना केज जो है बदल दो, इसको कहीं दूसरी जगह ट्रांसफर कर दो। तो देखो, grandfather wanted Timothy to be put in another enclosure, ये पूरी की पूरी लाइन क्वेश्चन से ही, because a leopard in the neighbouring cage was bothering him. Bother का मतलब होता है ट्रबल, परेशानी करना, क्योंकि एक जो लेपर्ड था वो उसको परेशान करता था बार बार। What shocked grandfather in the end, किस बात को सुनकर वो बड़ा शॉक्ड हो गए थे grandfather. Grandfather was shocked to hear from the keeper that Timothy was dead two months ago. जब वहाँ के एक कीपर ने, कीपर कौन होता है जो वहाँ की देखरेख करता है जू की, जब ये वाली बात बताया कि सर आप जिस tiger को ढूंढ रहे हो ना, आपका tiger टिमोथी वो तो दो महीने पहले ही मर गया। तो ये वाली बात सुन के वो बड़ा शॉक्ड हो जाते हैं। गाइज इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Where was Timothy most comfortable during the day? Timothy दिन में कहाँ बैठना पसंद करता था? चेयर पे, टेबल पे, सोफा पे या नन? आप चाहो तो अपने आंसर में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊँगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.